नमस्कार, मैं NIDHI RATAN और आप देख रहे हैं national dastak. आप सभी देशवासियों को नववर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। साल बदला है लेकिन जनता का हाल बेहाल हो चुका है। वही सवालों के साथ वही भारतीय जनता पार्टी से फिर वही सवाल है कि साल बदलने से क्या जनता का हाल अच्छा हो जाएगा, क्या किसानों का हाल अच्छा हो जाएगा, क्या युवा जो बेरोजगार बैठा है उसका हाल अच्छा हो जाएगा, महिला की सुरक्षा को लेके उनका हाल अच्छा हो जाएगा? क्योंकि साल की तारीखें बदलने से उन तमाम मुद्दों पर कब बात होगी जिनके साथ भारतीय जनता पार्टी के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी कहते हैं कि सेल्फी पॉइंट बनाया जा रहा है, आप सेल्फी लीजिए पीएम के साथ और सोशल मीडिया पे अपलोड कीजिए। 55 करोड़ रुपए का सेल्फी पॉइंट बनाए गए हैं, लेकिन 55 करोड़ पर बात कौन करेगा? विपक्षी नेताओं को तो सदन से बाहर फेंक दिया गया है, सोशल मीडिया पर भी लगाम लगाई जा रही है और जो मेन स्ट्रीम मीडिया, टीवी, अखबार जिनको कहा जाता है, वो तो सरकार का गुणगान करने से ही फुर्सत नहीं पा पा रहे हैं, वो तो सरकार से सवाल कैसे करेंगे? 24 का चुनाव नजदीक है लेकिन देश के प्रधानमंत्री चुनावी इवेंट में लग चुके हैं। उनको ये डर सता रहा है कि सरकार कैसे बनाया जाए, सरकार की कुर्सी पर कैसे कायम रहा जाए। उनको जनता के उन तमाम मुद्दों से कोई मतलब नहीं जो वो वादा कर कर चुनाव को जीतते हैं, किस तरीके से लोगों के वोट को बटोरने का वो लगातार काम करते हैं। सोचिए, सेल्फी विद पीएम इस तरीके के इवेंट लेकर आते हैं और ऐसे ऐसे ट्विटर हैंडल हैशटैग के साथ वो सोशल मीडिया पर अपलोड कराते हैं कि आप पीएम के साथ सेल्फी लीजिए और उसको सोशल मीडिया पे अपलोड कीजिए। पीएम की जो लोकप्रियता है जनता के बीच वो दिखाती है कि देश के पी प्रधानमंत्री शायद 24 में नरेंद्र मोदी जी बने। लेकिन उन तमाम मुद्दों पर कब बात होगी? सेल्फी शायद उन मुद्दों पर भी लेनी चाहिए बीजेपी के लोगों को, जिन मुद्दों को वो नजरअंदाज कर देते हैं। शायद उनकी नजरों में जो मुद्दे, जो गंभीर मुद्दे उनके लिए जरूरी नहीं होते। मणिपुर इंसिडेंट याद है किस तरीके से 15 साल से मणिपुर जल रहा है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी की नजर में मणिपुर मुद्दा नहीं होता है। वो लगातार 24 के चुनाव की तैयारी कर रही। उन्नाव रेप केस, किस तरीके से रेप पीड़िता के पूरे परिवार को खत्म कर दिया जाता है, लेकिन रेप पीड़िता की मां को न्याय अभी भी नहीं मिला। हाथरस कांड, उसी के परिवार को किस तरीके से नजर बंद करके रखा जाता है और ये डरा कर रखा जाता है कि अगर वो घर से निकले तो उनको भी मार दिया जाएगा। ये है देश का विकास, ये है भारतीय जनता पार्टी के विकास की गारंटी। पुलवामा अटैक पे अगर कोई उनसे सवाल कर लेता है, सोचिए किस तरीके से सतपाल मलिक ने सोशल मीडिया पे भूचाल ला दिया था। उन्होंने कहा था कि पुलवामा अटैक कराने में बीजेपी का बड़ा हाथ है। इसके बाद भी कोई सांसद, विपक्षी नेता, ना ही उनके सत्ताधारी नेता सरकार से सवाल पूछने के लिए तैयार नहीं है। और टीवी अखबार ने तो अपना ही न्याय चरित्र दिखा दिया है कि किस तरीके से सत्ताधारी सरकार के साथ मिलकर उन तमाम करोड़ों लोगों की भावनाओं के साथ किस तरीके से खिलवाड़ किया जाता है, तो जो सर्द रात में उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में बैठने के लिए मजबूर है, क्योंकि उनके साथ घोटाला हुआ है, उनके साथ बड़ा स्कैम हुआ है। उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती घोटाले को लेकर 500 से भी ज्यादा दिन हो गए हैं, लोग धरने पर हैं, लेकिन इस पर ना योगी आदित्यनाथ की नजर जा रही है, ना ही नरेंद्र मोदी जी की नजर जा रही है, क्योंकि वो तो रामलला को पक्का मकान देने का दावा कर रहे हैं। वही पक्का मकान जहां झुग्गी वहां मकान का दावा करने वाली सरकार अब रामलला को पक्का मकान दे रही है। यह है बीजेपी का चाल चरित्र और चेहरा कि भगवान राम का भी उसने निजीकरण कर दिया, भगवान राम को भी उसने कटघरे में खड़ा कर दिया, भगवान राम को भी उसने चुनावी इवेंट में बदल दिया, तमाम लोगों की भावनाओं का, आस्था का मजाक बना के रख दिया। लखीमपुर खीरी में किस तरीके से बीजेपी नेता का बेटा किसान भाइयों पर थार गाड़ी चढ़ा देता है, कैसे उनको मार देता है, किस तरीके से किसान भाइयों के लिए वाटर कैनन से छिड़का हुआ था, वो सिर्फ अपने हक अधिकार के लिए शांतिपूर्ण तरीके से दिल्ली के बॉर्डरों पर बैठे थे। लेकिन क्या इन सब तस्वीरों के साथ बीजेपी कभी सेल्फी ले पाएगी? क्या इन सब खबरों के लिए वो इस तरीके के इवेंट को बढ़ावा देगी? क्या 55 करोड़ रुपए की लागत इन सब लोगों के विकास में, क्या 55 करोड़ की राशि को इन सब लोगों के विकास में नहीं लगाया जा सकता था? लेकिन बीजेपी के लिए चुनाव मतलब सबसे सर्वोपरि है। इस देश में सत्ता में कायम रखने के लिए, सत्ता की कुर्सी बचाए रखने के लिए बीजेपी के नेता कुछ भी करने के लिए तैयार है। लेकिन सेल्फी विद पीएम, मैं अगर ये कहूं कि आप लोग मेरे साथ सेल्फी खिंचवाइए, मैं बहुत अच्छी हूं, तो इससे ये साबित नहीं होता कि मैं वाकई में अच्छी हूं। अगर मेरे आसपास का माहौल खुशनुमा है, मुझसे लोग सहमत है, मेरे विचारों से प्रभावित हैं, इससे तब जाके पता चलता है कि वाकई में लोग मुझसे प्रभावित हैं। लेकिन मोदी जी तो अपना गुणगान करने के लिए करोड़ों रुपए किस तरीके से बर्बाद कर दे रहे हैं। 55 करोड़ रुपए, आप अंदाजा लगा सकते हैं कि 55 करोड़ रुपए कितने ज्यादा महत्वपूर्ण होते हैं देश की विकास के लिए। शायद वो मोदी की गारंटी को मजबूत कर सकते हैं, जिस गारंटी का दावा प्रधानमंत्री मंचों से देते हैं। मोदी की गारंटी मतलब भ्रष्टाचारियों को जेल, मोदी की गारंटी मतलब देश का विकास, मोदी की गारंटी मतलब महिलाओं का सम्मान, मोदी की गारंटी मतलब महिलाओं को रोजगार, मोदी की गारंटी मतलब बेरोजगार युवाओं को भी रोजगार दिया जाएगा, मोदी की गारंटी मतलब देश विश्व गुरु, मोदी की गारंटी मतलब देश अमृत काल, मोदी की गारंटी मतलब नारी शक्ति वंदन। नाम देखिए भाई साहब, जो भी ये लोग इवेंट, चुनावी इवेंट लेकर आते हैं, उनके नाम बहुत प्रभावशाली होते हैं, क्योंकि उनको बहुत अच्छे से पता है कि देश की जनता की भावनाओं के साथ कैसे खेला किया जाता है।
सोचिए किस तरीके से लोगों की श्रद्धा का भी इन्होंने निजीकरण कर दिया। अब तक तो ये लग रहा था कि रेलवे का निजीकरण हो गया, तमाम बैंकों का निजीकरण हो गया, देश के उन तमाम एजेंसियों का निजीकरण हो गया है जो सरकारी संस्थाओं में गिनतियां होती थी उनकी, लेकिन अब तो बीजेपी पार्टी ने भगवान राम को भी नहीं छोड़ा। किस तरीके से रामलला को भी अपने से छोटा बनाकर पोस्टर बॉय बना लिया है। भगवान राम को पोस्टर बॉय बना के बीजेपी ये साबित करना चाहती है कि मोदी जी सर्वोपरि नया संसद बनाने से पुराना संविधान लागू नहीं कर सकते, इनका नया संसद होगा, नया कानून होगा। किस तरीके से मोदी जी जो हैं वो अपना वर्चस्व कायम रखना चाहते हैं, उनको लोकतंत्र से और देश की डेमोक्रेसी से कोई मतलब नहीं है। वो पॉलिसी बनाना चाहते हैं वन नेशन वन इलेक्शन, और अब तो वो वन पीएम जैसी पॉलिसी पर भी शायद काम कर रहे हैं। देश के युवा किस तरीके से दर दर की ठोकरें खा रहे हैं, लाठीचार्ज हो रहे हैं। उत्तर प्रदेश में उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती घोटाले को लेकर लोग पाँच सौ छह दिन से भी ज्यादा हो गए हैं, लेकिन उनकी बात कोई नहीं सुन रहा। सदन के अंदर अगर कोई विपक्षी नेता अडानी पर सवाल पूछता है, भ्रष्टाचार पे सवाल पूछता है, महंगाई पे सवाल पूछता है, बेरोजगारी पे सवाल पूछता है, तो उन पर उनको सवाल लेने में भी दिक्कत होती है। उनके माइक को म्यूट कर दिया जाता है। उनको किस तरीके से तरह-तरह के आरोप प्रत्यारोप लगा के विपक्षी नेताओं को सदन से बाहर फेंक दिया जाता है और उल्टा उन पर आरोप लगाए जाते हैं कि वो लोग सदन की मर्यादा को भंग कर रहे हैं। सोचिए, सोशल मीडिया को ये लोग बंद कराना चाहते हैं, सोशल मीडिया को ये कंट्रोल करना चाहते हैं, विपक्षी नेताओं को ये बोलने नहीं देते, युवाओं पर ये लाठीचार्ज काटते हैं। महिलाओं की सुरक्षा तो आप देख ही चुके हैं कि किस तरीके से चुनाव के दौरान देश के गृह मंत्री कहते हैं कि आधी रात को महिलाएं गहना लाद कर जा सकती हैं, तो गहना किस तरीके से लादा जा रहा है वो आपने बीएचयू में देख लिया, जहां के सांसद हैं देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, अपने ही क्षेत्र को वो नहीं संभाल पा रहे हैं, उन्हीं के क्षेत्र में बच्चियां बेटियां सुरक्षित नहीं हैं। बीएचयू जैसे कैंपस में जहां पर संस्कृति को और शिक्षा को बढ़ावा दिया जाता है, उसी कैंपस के अंदर कैसे आईआईटी की छात्रा का बलात्कार किया जाता है और बलात्कार आरोपियों को किस तरीके से तीन महीने के बाद गिरफ्तारी होती है, वो भी इसीलिए कि जनता का दबाव पड़ने की वजह से, तम, तमाम धरना प्रदर्शन करने की वजह से उनकी गिरफ्तारी मजबूरन करनी पड़ती है। ये है भारतीय जनता पार्टी का चाल, चरित्र और चेहरा। क्या इन तमाम मुद्दों के साथ देश के प्रधानमंत्री जनता के बीच सेल्फी कहने की बात कह पाएंगे? लेकिन सोचिए किस मुंह से वो कह देते हैं कि देश की जनता को पीएम के साथ सेल्फी लेनी चाहिए। वो कैसे भूल जाते हैं मणिपुर, वो कैसे भूल जाते हैं उन्नाव, वो कैसे भूल जाते हैं हाथरस, वो कैसे भूल जाते हैं किस तरीके से किसान भाइयों को रौंदा गया था, वो कैसे भूल जाते हैं उन तमाम रोज गरीबी से किस तरीके से लोग जूझ रहे हैं, वो कैसे भूल जाते हैं कोरोना काल में छोटे छोटे बच्चों को लेके महिला कोसों पैदल चल रहे थे, कैसे भूल जाते हैं गर्भवती महिला बच्चे को पैदा कर कर एक ऐसी दशा में भी वो लंबी लंबी कतारों में चलने के लिए मजबूर हो गई, एंबुलेंस तक नहीं हम प्रीफर कर पाए। ये सरकार उन कोरोना में किस तरीके से लोग पलायन करने को मजबूर थे, उनको कोई ट्रांसपोर्ट का इंतजाम नहीं कर पाए। कैसे हम विश्व गुरु बनेंगे, कहाँ ये दावा करके आए थे कि हम हवाई चप्पल पहनने वाले को हवाई जहाज में बिठाएंगे, लेकिन यहाँ तो तस्वीरें कुछ और है। रामलला को भी एक कटघरे में खड़ा कर कर चुनावी इवेंट में तब्दील कर दिया है। अब रामलला ही तय करेंगे कि 24 में कौन आएगा, क्योंकि जनता को तो इन्होंने बेवकूफ़ बना दिया। जनता को तो तमाम तरीके के जुमले और प्रबोलन देकर किस तरीके से वो सेल्फी विद पीएम का दावा करते हैं। पचपन करोड़ याद रखिएगा, वही पचपन करोड़ शायद आपके बच्चे का उज्जवल भविष्य हो सकते थे, महिलाओं की सुरक्षा पर खर्च हो सकते थे, देश के विकास पर खर्च हो सकते थे, देश में शायद वैलिड पेपर से चुनाव हो सकता था। वही पचपन करोड़ ध्यान में रखकर आप लोग वोट दीजिएगा, क्योंकि साल बदलने से आपका हाल नहीं बदलेगा, हाल बदलेगा सरकार बदलने से। आपकी इस वीडियो पर क्या प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि 24 में प्रधानमंत्री जी आ पाएंगे, जिसकी गारंटी वो खुले मंचों से देते हैं। मोदी की गारंटी मतलब 24 में वापसी।
national dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो national dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। national dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।